हेलो भाई, ये पीसी जो हमने अभी 260 पीसेस थे, 65 65 करके हमने डिलीवर किए हैं हर पाँच दिन के बाद। अब ये लास्ट बैच है। पहले मैं सोच रहा था पूरी वीडियो बनाऊं, साथ साथ किस तरह पीसी रेडी हो रहे थे, सारे लड़के लगे हुए थे, बट मसला ये होगा हम वो रिकॉर्ड नहीं कर सके, भाई सब थे ही नहीं, ये इनके पेपर हो रहे थे, डॉक्टर साहब बन रहे हैं, ये होम्योपैथिक डॉक्टर बन रहे हैं ये। <clears throat> खैर इसके पेपर चल रहे थे तो हम रिकॉर्ड नहीं कर सके। अभी तो ऑलमोस्ट पीसी रेडी हो गया, मैं आपको कंपोनेंट दिखाता हूँ। ये पीसी हैं, तकरीबन तीस चालीस पीसी ये पड़े हुए हैं, कुछ पीसी वो पीछे पड़े हुए हैं, कुछ उधर पड़े हुए हैं, और ये तकरीबन टोटल 65 पीसी ये हैं और 65 पीसी एक दूसरी शॉप पे रेडी करवाए हैं। 130 पीसी अभी हम डिलीवर करने लगे हैं लास्ट। तो वीडियो बनाने का मकसद ये है कि Bulk Orders भी हम करते हैं, अगर आपका कोई भी Bulk Order है तो आप ऑर्डर कर सकते हैं। एनीवे अभी मैं मैं बता दूं कि इसकी स्पेक्स क्या हैं, और फिर इसी वीडियो में थोड़ा सा मैं न्यू स्टॉक बताऊंगा। बड़ी चीज़ें मेरे पास न्यू हुई हैं, जैसे फोर्टी एटीज़ आए हैं, forty eighty Asus, forty eighty M S I, forty eighty Zotac, और छोटे कार्ड बहुत सारे पड़े हुए हैं, थर्टी एटी, ट्वेंटी सिक्सटी सुपर। और हाँ, एक बड़ी फिट चीज़ आई है, ये कार्ड पकड़ा, twenty sixty super founder edition. ये बड़ा साफ कार्ड मेरे पास आया है, twenty sixty super founder edition. आप इसकी शक्ल चेक करना, कितना मजे का कार्ड है, चस आ जाएगी, चस खुल जा। कार्ड की कंडीशन चेक करो, हाय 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 हाय, शीशा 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 कार्ड है। इनके वैसे जो टेम्प्स हैं वो नॉर्मल से थोड़े ज़्यादा होते हैं, बट इनकी जो बिल्ड क्वालिटी है ना कार्ड की, भाई वो मज़ा आ जाता है। बड़ी फिट है एनवीडिया के फाउंडर एडिशन की, एनवीडिया के फाउंडर एडिशन की। और ये आ, कार्ड जो है ये सिक्सटी फाइव थाउजेंड का मिलेगा, डब्बे के साथ है, बिल्कुल फ्रेश कंडीशन में है। ये भी आया है। और ये देखना ऊपर से ना उठाना, टेप उतर गई है, टेप इधर वाली उतरी हुई है। इसके बाद बाकी सारे बहुत सारे कार्ड्स हैं, छोटे कार्ड बहुत आए हुए हैं, टू जी बी, चार G B, nine sixty four G B, nine sixty two G B, seven sixty two G B, motherboard बहुत सारे आए हुए हैं, seven sixty, four fifty, fifty eight hundred X, fifty seven hundred X processor आए हुए हैं, केस बहुत आए हुए हैं। तो ये चीज़ें बताता हूँ, लेकिन पहले आपको इस केस की, ये जो पीसी हमने बनाए हैं इसकी मैं आपको स्पेक्स बता देता हूँ क्या है। इसके साथ मॉनिटर भी है, इसके साथ मतलब कंप्लीट सेटअप है, कंप्लीट सेटअप है। और ये हमने चाइना से इंपोर्ट किए थे प्रोसेसर, 260 प्रोसेसर, रैम्स हमें यहीं से मिल गई थी। ये जो केस है ये ईज कंपनी के, जो कि 300 वाट की सप्लाई के साथ आता है, बड़ा प्यारा डिसेंट सा केस है, डेल टाइप की, ब्रांडेड टाइप की शक्ल है। और इसकी जो प्राइस है वो ग्यारह हज़ार पाँच सौ है विद थ्री हंड्रेड वाट सप्लाई। मैं अभी खोल के आपको दिखाता हूँ उसमें हमने लगाया क्या क्या है। तो सबसे पहले इसमें जो प्रोसेसर हमें क्वान्टिटी में मिले थे ना, वो मिले थे ग्यारह चार सौ एफ। अभी पाकिस्तानी मार्केट में ग्यारह चार सौ एफ का रेट है पैंतीस से छत्तीस हज़ार चिप का रेट है। तो हमने क्वांटिटी में मंगवाए तो हमें कभी थर्टी थ्री के आसपास कॉस्ट पड़ी, तो बस इसी रेट में ही आगे देने पड़ गए। तो इनको ग्यारह चार सौ एफ हमने लगा के दिया है।
स्टॉक कूलर के साथ, क्योंकि ये ऑफिस वर्क का पीसी है, गेमिंग नहीं है। 300 वाट की ब्लैक वायर्स वाली 8 पिन के साथ कनेक्टर सप्लाई इसके साथ आती है केस की। ई इसकी बड़ी अच्छी क्वालिटी की सप्लाई है। और वन जी बी का नॉर्मल सेवन थाउजेंड का डी डी आर थ्री का जी पी यू लगा हुआ है। वन टी बी की इसमें हाइक्वियन की एस एस डी है और बायोस्टार का बी फाइव सिक्सटी मदरबोर्ड है। और कुछ फाइव टेन थे, कुछ फाइव सिक्सटी थे। शुक्र है बायोस्टार के मदरबोर्ड पाकिस्तान में मिल गए। इतनी क्वांटिटी, मतलब दो सौ साठ मदरबोर्ड चाहिए थे, इतनी क्वांटिटी में अलेवन जनरेशन का मदरबोर्ड मिलता नहीं है। By the way thanks to Biostar जिनके पास ये पड़े हुए थे, और ये बड़ा सस्ता मिला। इस टाइम फाइव टेन असूस का बत्तीस तैंतीस हजार रुपए का है। ये मदरबोर्ड जो है ना, ये तीस का भी नहीं है, तीस से भी काफी नीचे था। तो ये बड़े अच्छे रेट में हमें मदरबोर्ड मिल गया। वैसे इसकी रिटेल अट्ठाईस पाँच सौ है फाइव सिक्सटी और फाइव टेन की जो है ना बायोस्टार की। बायोस्टार का सिक्स टेन भी सस्ता है। कंपनी थोड़ी मतलब कि असूस वगैरह की तरह बहुत हाई फाई कंपनी नहीं है, लेकिन इतनी कोई फालतू कंपनी भी नहीं है। बायोस्टार के बोर्ड ठीक होते हैं, ठीक है। आ, बाकी इसमें यही स्पेक्स हैं। हार्ड ड्राइव इसके अंदर है नहीं। हाँ, रैम हमने इसमें ट्रांसेंड की सिक्सटीन जी बी लगाई, बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज। रिटेल तकरीबन दस हज़ार है इस रैम का, अभी ग्यारह हो गया है। तो ये रैम इसके अंदर लगी हुई है। तो टोटल इसकी जो कॉस्ट थी वो लाख रुपए के आसपास थी, और कह लो कि तकरीबन ढाई करोड़ रुपए के पीसीस थे, दो दो सौ साठ पीसी थे, जो कि ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुके हैं। थोड़ी सी पेमेंट्स का वेट और ये डिलीवरी आज हो जाएगी इनकी। और इसी तरह बाकी कुछ ऑफर्स अभी मैं लगाने लगा हूँ पीसीस के ऊपर, कुछ कार्ड्स के ऊपर, वो हम नेगेटिव करके सेल करेंगे बहुत अच्छी प्राइजेस के अंदर, just for the marketing purpose. तो जैसे आप कह लें ब्लैक फ्राइडे होता है, इस तरह की सेल्स वगैरह मैं शुरू करने लगा हूँ। थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट सोच रहे हैं कि क्या करें। और दूसरी बात रहेगी, कोई स्पेशल मेंबरशिप वाला सीन भी रखते हैं जिसके ऊपर जो है लोगों को डिस्काउंट अच्छा मिले। उसमें हम कमाए ना कमाए, लेकिन उसमें आपका फ़ायदा होगा और हमारा फ़ायदा ये होगा कि हमें मार्केटिंग मिलेगी, ये चीज़ है। और कुछ और दो तीन सर्विसेज हैं जो मैं सोच रहा हूँ एक कंपनी की तरह स्टार्ट करेंगे। अभी थोड़ा बिजी हैं, ये ऑर्डर्स वगैरह मेरे क्लियर हो जाएं। बाकी ये बड़े वाला केस का वीडियो या तो आगी होगी, अगर नहीं आई तो आने वाली होगी। और तेरी स्टिन गर्म होगी भाई, तो अपनी बोतल तो पी ले, चूसी मार लेना साथ। और तुमने हमाम खोला हुआ तो दुकान पे ना आ रहे हो तुम,
देखो भाई हेलो, बात इतनी सी है ना कि या तो वो तुम्हारी दुकान हो तो बात है, ठीक है, वो फ्लैट मेरा है, मेरा जाती।
और मेरी है,
स्टाम्प दिखाओ तुम्हारा है तो दिखाओ स्टाम्प।
तू दिखा, तू दिखा,
मैं कोई जेब में लेके थोड़ा ही फिरता हूँ।
और बात नहीं आती इसको। ना रहा था इधर मेरी दुकान पे इसने।
अच्छा छोड़ना यार, गन्ने का जूस पिला यार।
<laughs>
हाँ पिला पिला ना यार।
हाँ तो भाई ये वो जो पीसी थे ये तो रेडी अब हो गए हैं। अब आपको मेन चीज़ बताते हैं कि क्या एक्स्ट्रा आया मेरे पास। एक तो ये 240 हर्ट्ज का मॉनिटर है, two K two K two forty hertz Asus, इसका मॉडल है P G two seven nine Q M. इसकी जो प्राइस है वो टू थर्टी फाइव के है। सताईस inch two K two forty hertz I P S का मॉनिटर है फ्लैट स्क्रीन के साथ। उसके अलावा मेरे पास फोर के में भी पड़ा हुआ है असूस, असूस फोर के आपको मिल जाएगा, सिक्सटी हर्ट्ज है, वर्किंग मॉनिटर है, एक लाख पचपन हज़ार रुपये का फोर के। और इसका मॉडल होता है वी जी वन ए।
कंप्लीट मॉडल मुझे याद नहीं है, लेकिन V G one A series का मॉडल है। उसके बाद 24 इंच में गीगाबाइट का मॉनिटर पड़े हुए हैं, I P S one sixty five hertz, जो कि आजकल 75 के का हो चुका है, पहले 60 समथिंग का था, 65 का था। Best option 27 inch I P S monitor, sixty hertz, seventy five hertz, ten eighty P, सताईस इंच, ब्रांड न्यू चालीस हज़ार रुपये का, ये भी मिल जाएगा। उसके बाद और क्या नया आया वो भी हम आपको बता देते हैं। हाँ, ट्राई फैन में 1660 सुपर ग्राफिक कार्ड, ये, ये कार्ड निकाले एक। तो भाई ये हमारे पास आए हैं ट्राई फैन असूस टफ के 1660 super ten by ten condition sealed card, सही फिट कंडीशन में कार्ड हैं। और ट्राई फैन कार्ड अगर आपको चाहिए, परफॉर्मेंस सेम ही होती है, बस लुक शुक बड़ी प्यारी है, ऊपर से यहाँ पे आर जी बी लाइट भी है, तो ये आपको मिल जाएगा 47,000 का, ये अवेलेबल है हमारे पास। इसमें गीगाबाइट भी है, वो, वो 500 सस्ता है इससे, वो 46,500 का है। गीगाबाइट वाला ट्राई फैन भी पड़ा हुआ है और असूस वाला भी। ये नई चीज़ आई थी, बाकी तो छोटे मोटे कार्ड बहुत पड़े हैं, उसकी अलग से एक वीडियो डाल देंगे। तो आज की काफ़ी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, और अगर आपने कुछ भी बल्क में ऑर्डर करना है, सिंगल ऑर्डर करना है तो आप कर सकते हैं। तो ऑर्डर करने के लिए WhatsApp number zero three double one five double two double six eight two, और दुकान का नंबर अगर अर्जेंट कोई भी हो तो कॉल किया करें zero five one six one double two seven three two, ये हमारा शॉप का नंबर है, वहाँ पे अर्जेंट रिस्पॉन्स आ जाता है। और सम टाइम अगर हमारी बिजली गई हो, नेट का कोई इशू हो तो फ़ोन नेट के साथ बंद हो जाती है, क्योंकि नया टेल है तो सम टाइम नहीं भी उठाते, लेकिन ज़्यादातर उस फ़ोन पे फ़ौरन रिस्पॉन्स आपको आ जाएगा। एनीवे, आज की वीडियो काफ़ी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Okay, tata, bye bye, good night, अल्लाह हाफिज़।
Please subscribe to my YouTube channel guys. Whatever. Okay, thank you.